Hello everyone, tarot with M Singh में मैं अपने सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए जो रीडिंग लेकर आई हूँ हमेशा की तरह है इस हफ्ते का मन में सोचें एक प्रश्न। अपने मन में आपको एक प्रश्न सोचना है। आप चाहें तो दोनों पाइल्स के लिए एक एक प्रश्न सोच सकते हैं। एक question for pile number one, एक question for pile number two, लेकिन दोनों क्वेश्चन अलग होने चाहिए, एक ही क्वेश्चन दोनों पाइल में नहीं रख सकते, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपने मन में एक प्रश्न सोचेंगे, मैं कार्ड्स निकालूंगी, तब तक आप चाहें तो प्रश्न सोच लीजिए। उसके बाद आप चाहें तो आप डायरेक्टली अपने पाइल पे जा सकते हैं, टाइम स्टैम्प डिस्क्रिप्शन में दिए रहते हैं, ठीक है। कुछ लोगों से मैं फिर से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगी, मेरे चैनल पे कई ऐसे बाबा जी गुरु जी का मैसेज आता रहता है। आप लोग ऑलरेडी सैड होते हैं, दुखी होते हैं अपनी कंडीशंस में, ऐसे लोगों को रिप्लाई ना करें, उनके फ़ोन नंबर्स पे कॉल मैसेज ना करें। वो लोग आपसे फ़ीस लेते हैं, पैसे लेते हैं, उसके बाद आपको धोखा दे देते हैं, तो प्लीज़ ऐसा काम ना करें। मैं यूट्यूब पे आपके लिए फ्री रीडिंग्स डालती हूँ, आप लोगों को गाइडेंस मिलेगी, पॉजिटिव रहना है सब कुछ। कृष्ण जी राधा जी को नहीं पा सके भगवान होके, ठीक है। वो तंत्र मंत्र पूजा वशीकरण सब कर सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं किया, ठीक है। आप इंसान होके इन सब चीज़ों पे बिलीव ना करें। मैं बिल्कुल नहीं करती, मैं ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन डेफिनेटली मैं ये नहीं चाहती कि कोई मेरे चैनल पे आके और अपनी प्रमोशन करे, ये नंबर दे दें, ये बाबा जी, ये गुरु जी एंड ऑल। तो ऐसे लोगों से भी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, किसी और चैनल पे खुद का चैनल बनाइए और जिसको जिसको नंबर देना है दीजिए। मेरे चैनल पे ऐसे कमेंट्स नहीं आने चाहिए। और मैं अपने व्यूअर्स को ये कह सकती हूँ कि ऐसे लोग अगर आपके कमेंट के नीचे आपको रिप्लाई देते हैं कि ये माता जी को कॉल कर लीजिए, आपकी परेशानी दूर हो जाएगी, तो प्लीज़ आप ऐसे लोगों पे भरोसा न करें, ठीक है। ओके, तो अब मैं रीडिंग शुरू करूँगी। Pile number one red heart है, okay, and pile number two है ब्लू हार्ट। तो पहले मैं कार्ड्स निकालती हूँ दोनों के लिए, देखते हैं क्या आता है। उसके बाद क्वेश्चंस मैं बाद में लूँगी, लेकिन येस एंड नो कार्ड्स मैं पहले लूँगी। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में टाइम दे दूँगी, आप डायरेक्टली अपने पाइल पे जा सकते हैं। ओके एंजल्स, प्लीज़ गाइड करें। For pile number one, For pile number two, yes or no? Okay, yes or no? Okay, major arcana से क्या मेजर हो सकता है आपके प्रश्न के लिए लूँगी तीन तीन कार्ड्स जो मेजर हैपनिंग शो करेगा कि क्या पॉसिबिलिटीज़ है कि आपकी वो इच्छा पूरी हो जाएगी या नहीं। ओके, वन टू थ्री हो गया pile number one. For pile number two, one two three, fine. अब मैं पाइल नंबर टू को, जिन्होंने भी ब्लू कलर चूज़ किया है, पाइल नंबर टू को अभी मैं साइड में रख रही हूँ और पाइल नंबर वन से हम रीडिंग शुरू करते हैं। ओके, जिन्होंने भी रेड कलर चूज़ किया है इससे मैं यहाँ रखती हूँ। अब टैरो से हम कार्ड्स निकालेंगे, किस तरह के क्वेश्चंस हो सकते हैं आपके, वो देखने के लिए। ओके एंजल्स, जिन्होंने भी रेड हार्ट चूज़ करा है उनकी क्या सिचुएशंस हैं, प्लीज़ गाइड करें। क्या क्वेश्चंस हो सकते हैं उनके मन में। ओके, फाइन, पाइल नंबर वन के लिए मैं बता दूं, पाइल नंबर वन के क्वेश्चन मैं लाइन से बताती हूँ ताकि आप रेजोनेट कर सकें कि आपके क्वेश्चन इसमें हैं या नहीं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन अगर मैं देखूँ तो हो सकता है आपके बिजनेस में, करियर में आपसे कोई लोग जलते हों, एनिमीज़ हों आपके, आप पे नज़र रखते हों, आपकी जो भी नई स्कीम्स आप निकालते हैं या कोई भी नई टेक्निक्स आप यूज़ करते हैं अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, वो आपसे वो चुराना चाहते हैं, नज़र रखने की ज़रूरत है। साथ ही साथ लव रिलेशंस में अगर आपके पार्टनर से आपकी बातचीत बंद है, अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, तो वो आप पे नज़र रख रहे हैं, स्पाई कर रहे हैं आपको। आप जानना चाहते हो कि क्या वो मुझे देखते हैं, क्या वो मुझे फील करते हैं, क्या वो मेरे ऊपर उन्हें फ़र्क भी पड़ता है आपके होने न होने से, ठीक है, हाँ या ना। दूसरा क्लियर कम्युनिकेशन से रिलेटेड भी है। डेफिनेटली आप क्लियर कम्युनिकेशन करना चाहते हैं किसी से, क्या बातचीत हो पाएगी आपकी। फिर हमारे पास है थर्ड पार्टी सिचुएशन। कुछ लोग हैं जो कि थर्ड पार्टी से परेशान हैं, हो सकता है आपके पार्टनर जगल कर रहे हों सिचुएशन में, कोई स्टैंड ना ले पा रहे हों, हो सकता है आप जगल कर रहे हैं किसी सिचुएशन में, डुअल थॉट्स हैं, चाहे वो लव रिलेशन से रिलेटेड हो या अपने लाइफ से रिलेटेड हो, किसी भी एरिया ऑफ फील्ड से आप ले सकते हैं, ठीक है। दो सिचुएशन में आप जगल कर रहे हैं, आप जानना चाहते हैं कि इसमें जाना या इसमें जाना, येस है या नो है, ठीक है। आपके लाइफ में बैलेंस कब तक आएगा? कुछ लोग जानना चाहते हैं कि आपकी रिलेशनशिप में बैलेंस कब तक आएगा, आपकी लाइफ में फाइनेंशियली बैलेंस कब तक आएगा, सिचुएशन नॉर्मल कब तक हो जाएगी अगर कुछ ख़राब है तो। कुछ लोग प्रमोशन चाहते हैं, ग्रोथ चाहते हैं, एक ही जगह पे स्टक हैं बहुत टाइम से, बहुत मेहनत करते हैं लेकिन उनके साथ वाले आगे बढ़ जाते हैं, इनके लिए ग्रोथ नहीं हो रही है मेरे व्यूअर्स जो भी हैं। इस तरह का भी क्वेश्चन है, क्या इस बार उनको ग्रोथ मिलेगी, क्या इस बार उन्हें प्रमोशन मिलेगी, क्या उनकी अच्छी जॉब लग जाएगी, ठीक है। लव रिलेशंस में भी कुछ लोग हैं जो सब कुछ है आपके पास लेकिन आप जिनसे चाहते थे उनसे आपका कमिटमेंट नहीं हो पा रहा है, तो आप जानना चाहते हैं कि क्या आपको सक्सेस मिलेगी। कुछ लोग डर रहे हैं, किसी तरह का रिस्क लेना चाहते हैं लेकिन बैकआउट कर रहे हैं, एक स्टेप आगे बढ़ते हैं, दो स्टेप पीछे चले जाते हैं। वो जानना चाहते हैं कि क्या वो जो रिस्क लेंगे क्या उनको सक्सेस मिलेगी। साथ ही साथ लव रिलेशन में आप जानना चाहते हैं कि क्या आपके पार्टनर आपके लिए स्टैंड लेंगे, चाहे थर्ड पार्टी है, चाहे कास्ट इशू है, रिलीजियस फैक्टर है, जो भी सिचुएशन है, क्या आपके पार्टनर आपके लिए खड़े होंगे, स्टैंड लेंगे। कुछ लोग न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, वो जानना चाहते हैं कि क्या उनके लाइफ में वो न्यू बिगनिंग करेंगे उनके लिए अच्छा होगा, क्या उन्हें मूव ऑन करना है अपने लाइफ में आगे, पास्ट का सब कुछ छोड़ के, केयरलेस होके, केयर फ्री होके। कुछ लोग जानना चाहते हैं कि क्या वो उनके पार्टनर केयर फ्री होके उनकी तरफ डिसीजन लेंगे। कुछ लोग ट्रैवल कर सकते हैं, कहीं घूमने जाना चाहते हैं, वो जानना चाहते हैं कि क्या वो जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे।
कुछ लोगों की हेल्थ ख़राब है, हो सकता है उनकी या उनकी फैमिली की या किसी की, वो प्रे कर रहे हैं, वो जानना चाहते हैं क्या हेल्थ ठीक हो जाएगी, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, रिकवरी हो जाएगी। कुछ लोग किसी को प्रपोज़ल देना चाहते हैं, किसी को लेकर बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं, शादी का या फिर लव रिलेशन में किसी आ, को प्रपोज़ल दे सकते हैं, वो जानना चाहते हैं क्या वो हाँ बोलेंगे ना बोलेंगे। शादी के लिए भी हो सकता है, एज गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड भी हो सकता है। कुछ लोगों की लाइफ में किसी तरह की एंडिंग हुई है, किसी ने हर्ट किया है, धोखा दिया है, चीट किया है, चाहे बिजनेस में चाहे लव रिलेशंस में। यहाँ पे आप जानना चाहते हो कि क्या आपके लाइफ में न्यू बिगनिंग होगी, क्या उन्हें उनका कर्मा मिलेगा, क्या उन्हें पछतावा होगा, ठीक है, क्या आपको जस्टिस मिलेगा। कुछ लोग न्यू स्टार्ट कर रहे हैं अपने लाइफ में, कुछ फ्रेश स्टार्ट कर रहे हैं, वो जानना चाहते हैं कि उनको सक्सेस मिलेगी या नहीं। पैसों से रिलेटेड भी हो सकता है, बिजनेस से रिलेटेड भी हो सकता है, लव रिलेशन में भी हो सकता है। कुछ नया स्टार्ट कर रहे हैं या किसी को जिनसे ऑलरेडी रिलेशन में है उनको कमिटमेंट देना चाहते हैं, स्टेबल कमिटमेंट। कुछ लोग पूरी तरह से अपने ऊपर फोकस कर रहे हैं, वो जानना चाहते हैं क्या उनकी सैलरी इंक्रीमेंट होगी, क्या उनकी लाइफ में ग्रोथ आएगी, क्या उनकी लाइफ और अच्छी होगी, सक्सेसफुल होगी। किसी पे कोडिपेंडेंट नहीं रहना चाहते, इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं, ठीक है। सो इस तरह के क्वेश्चन मुझे ज़्यादा दिखे इस पाइल में। ओके, सो जॉब से रिलेटेड जो भी मैंने बोला है उसमें गवर्नमेंट जॉब आप इंक्लूड कर सकते हैं, क्योंकि मैंने अलग से उसका नाम नहीं लिया, लेकिन मैं बता रही हूँ। ओके, तो अब देखते हैं मेजर अरकाना से क्या आया है हमारे पास। <laughs> डेफिनेटली किसी तरह की गुड न्यूज़ मिल सकती है आपको। हो सकता है कोई आपके लाइफ में गुड न्यूज़ आए, चाहे प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ हो सकता है, आप नया घर खरीद सकते हैं, नई गाड़ी खरीद सकते हैं, गुड न्यूज़ आ सकती है, कोई प्रेग्नेंट हो सकता है। यहाँ पे डेफिनेटली आपके लाइफ में प्रॉस्पेरिटी ही आएगी, अबंडेंस ही आएगी। द लवर्स का कार्ड है, अगर आप लोगों में एंडिंग हुई है, अगर आप लोगों में बातचीत नहीं हो रही है, झगड़ा हुआ है। द मून का कार्ड है, मदर इश्यूज़ की वजह से या फिर झूठ बोला है किसी ने। यहाँ पे इमोशनल बहुत ज़्यादा हैं लोग, बहुत ज़्यादा सैड लोग भी हैं यहाँ पे, जो कि अंदर से बहुत ज़्यादा कुछ कहना चाहते हैं लेकिन छुपा के बैठे हैं। डेफिनेटली आपका रियूनियन होगा, कुछ मेजर होगा। ओके, अब देखते हैं एंजल्स ने हमें क्या गाइडेंस दिया है। अगर इस गाइडेंस से मुझे क्लियर नहीं होगा तो मैं और कार्ड्स भी लूँगी। वाह, big happy changes, big happy changes, take action, Not the right time. अब मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं। यहाँ पे जो भी लोग लव रिलेशन में हैं उनके लिए टेक एक्शन का कार्ड आया है, क्योंकि मेजर अरकाना से भी हमारे पास आया है। बिग हैप्पी चेंजेस, चाहे आप जॉब से रिलेटेड हों, चाहे आप करियर से रिलेटेड पूछे हों, आपके लिए आया है बिग हैप्पी चेंजेस। आपके लिए डेफिनेटली आपके लाइफ में हैप्पीनेस आएगी। आप जो चीज़ मांग रहे थे, प्रॉस्पेरिटी, हैप्पीनेस, पैसा, वेल्थ, लव रिलेशन के लिए टेक एक्शन डेफिनेटली आपके लिए है। अगर आप कुछ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं अपने लाइफ में तो भी आपके लिए है कि आप वो न्यू बिगनिंग कर सकते हैं। नॉट द राइट टाइम उनके लिए है जिनके पार्टनर स्टैंड नहीं ले पा रहे हैं, डर रहे हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। कुछ लोगों के लिए अभी सही समय नहीं आया है, थोड़ा वक्त लग सकता है सिचुएशन बैलेंस होने में, ठीक है। अगर आपके पार्टनर ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप में हैं तो उन्हें वक्त लग सकता है। अगर आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा फैमिली पर्सन हैं, फैमिली की ही सुनते हैं, आपके लिए स्टैंड नहीं ले रहे हैं, तो अभी सही समय नहीं आया है। डिवाइन टाइमिंग पे आपका रियूनियन निश्चित होगा। इसके अलावा बाकी सबके लिए है टेक एक्शन। अगर आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं, पैशनेट हैं, प्रपोजल देना चाहते हैं, अगर आपके पार्टनर न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, तो आपकी लाइफ में डेफिनेटली न्यू बिगनिंग होगी। आपके पार्टनर आपकी तरफ एक्शन ले सकते हैं। सिर्फ उनके लिए नॉट द राइट टाइम है जिनके पार्टनर्स अभी कहीं स्टक हैं बहुत ज़्यादा, उन्हें थोड़ा समय लग सकता है। जिनके पार्टनर कहीं स्टक नहीं है, लड़ाई हुई है, झगड़ा हुआ है किसी बात को लेकर, किसी सच झूठ को लेकर, छोटी मोटी बातों को लेकर, या फिर कास्ट इशू है, रिलीजियस फैक्टर है, आपके लिए डेफिनेटली टेक एक्शन का कार्ड आया है, ठीक है। सो यहाँ पे जिसकी जैसी सिचुएशन है वैसे ही कार्ड्स यहाँ पे एंजल्स ने दिए हैं। आपको बिजनेस से रिलेटेड जो भी आप न्यू शुरुआत करने जा रहे हैं, आपको एक्शन लेना है। आपके लाइफ में बिग हैप्पी चेंजेस आने वाले हैं, गुड न्यूज़ आने वाली है, प्रॉस्पेरिटी आने वाली है। लव रिलेशंस में आप लोगों का रीयूनियन होने वाला है। पाइल नंबर वन डेफिनेटली यहाँ पे जिनके पार्टनर बहुत ज़्यादा ही स्टक हैं किसी सिचुएशन में, बहुत ज़्यादा डर है, बहुत ज़्यादा ऑब्स्टेकल्स हैं, उन्हीं लोगों के लिए अभी नॉट द राइट टाइम का कार्ड आया है। थोड़ा वक्त लगेगा, नो नहीं आया है, ठीक है, मतलब कि होगा ज़रूर, थोड़ा देर से ही सही, ठीक है। सो ये थी पाइल नंबर वन की रीडिंग। अगर आपकी सिचुएशन से आपको गाइडेंस मिली हो इस रीडिंग से तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और अगर इस तरह की रीडिंग्स आप आगे भी देखना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आगे भी अपलोड करती रहूँगी।
और अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगता हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much, take care, bye bye. Hello pile number two, जिन्होंने भी ये खूबसूरत सा ब्लू हार्ट चूज़ किया है, अब मैं उनके लिए रीडिंग करूँगी। मेजर अरकाना से हमने आपके लिए थ्री कार्ड्स लिए थे स्टार्टिंग में और थ्री कार्ड्स हमें एंजल्स ने दिए थे, तो ये मैं यहाँ रख देती हूँ। पहले मैं आपके लिए क्वेश्चंस निकालूंगी, किस तरह के क्वेश्चंस आपने पूछे हैं, और उसके बाद हम रीडिंग शुरू करेंगे। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, जिन्होंने भी पाइल नंबर टू चूज़ किया है किस तरह के क्वेश्चंस हैं उनके मन में। कुछ क्वेश्चंस आ गए हैं, एक बार और शफल करूंगी मैं, कुछ और क्वेश्चंस लेते हैं। और कोई क्वेश्चन है? ओके ओके, लाइन से मैं क्वेश्चंस बताती हूँ। सबसे पहले तो कुछ लोग कॉल मैसेज का वेट कर रहे हैं, वो जानना चाहते हैं कि क्या उनको आने वाले समय में उनके पार्टनर की तरफ से कॉल मैसेज आ सकता है, क्या वो अगर ब्लॉक हैं तो अनब्लॉक कर सकते हैं। डेफिनेटली यहाँ पे मैसेज और कॉल से रिलेटेड है, मिलने आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं, क्योंकि आया है एट ऑफ वैंड्स। उसके बाद अगर इसी कार्ड को मैं दूसरे वे में देखूं तो अगर आपने कहीं अप्लाई किया है जॉब के लिए, करियर के लिए, आप जानना चाहते हैं कि क्या आपको वहाँ से कॉल मैसेज आ सकता है या किसी तरह के लेटर का, किसी तरह के इंटरव्यू, ज्वाइनिंग लेटर का, किसी तरह की सिचुएशन का वेट कर रहे हैं या कहीं जाना चाहते हैं, किसी तरह का ट्रैवल से रिलेटेड कुछ है या कुछ तो आपका ट्रैवल से रिलेटेड है या लेटर से रिलेटेड है आपके लाइफ में, तो आप जानना चाहते हैं कि वो आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है। दूसरा हमारे पास wheel of fortune, क्या लक आपके साथ है, क्या आपकी डिवाइन टाइमिंग पूरी हो गई है, क्या जो भी आप करने वाले हैं क्या लक आपका साथ देगा, Yes Orno, ओके। फिर हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या मेरी फैमिली में हैप्पीनेस आएगी, क्या मेरी फैमिली सेटल हो जाएगी, क्या मेरी फैमिली में फाइनेंशियल क्राइसिस अगर कुछ है तो वो ठीक हो जाएगी, ज़्यादातर लोग चाहते हैं फैमिली बसाना या तो शादी करना चाहते हैं, उसके लिए तो अलग कार्ड आया ही है हमारे पास। ये जो कार्ड है डेफिनेटली पैसे रुपए को लेकर है। आप चाहते हैं कि आपकी फैमिली में हैप्पीनेस रहे, प्रॉस्पेरिटी रहे, अबंडेंस रहे, सब लोग हेल्दी रहें। क्या ऐसा पॉसिबल है? पैसे की अगर कोई किल्लत है तो क्या वो ठीक हो जाएगी? तो यहाँ पे आप ये जानना चाहते हैं। या क्या आप फैमिली से मिलने जा सकते हैं अगर काफ़ी टाइम से दूर हैं तो, ठीक है। कुछ लोग घर खरीदना चाहते हैं, वो जानना चाहते हैं कि क्या वो ले पाएंगे हाउस, ओके। फिर हमारे पास है शादी का कार्ड। कुछ लोगों ने पूछा है क्या उनकी शादी हो जाएगी जिनसे वो चाहते हैं, या अगर नहीं भी है कोई उनके लाइफ में तो वो जानना चाहते हैं कि शादी हो जाएगी, Yes Orno. फिर कुछ लोग हैं जो फाइट्स हो रही है किसी से, डेफिनेटली अपनों से फाइट हो रही है। यहाँ पे कुछ तो मैटर चल रहा है किसी का, हो सकता है लीगल मैटर हो, केस, अ, से रिलेटेड हो। वो जानना चाहते हैं कि क्या उनकी वो फाइट में वो उनकी जीत होगी या नहीं होगी। कुछ लोगों का डिवोर्स केस हो रहा है, चल रहा है ऑलरेडी, या कुछ लोगों ने डिवोर्स फाइल किया है। कुछ लोगों का डिवोर्स उनके हस्बैंड की तरफ से या वाइफ की तरफ से फाइल हुआ है। कुछ तो यहाँ डिवोर्स से रिले-, अ, रिलेटेड है। वो जानना चाहते हैं कि क्या होगा उसमें, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, Yes Orno, जो भी आपने अपने मन में सोचा हो। उसके बाद कुछ लोग हैं जो लीगली मैरिज करना चाहते हैं, कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं, किसी तरह के डिसीजन का वेट कर रहे हैं, चाहे मैरिज से रिलेटेड, चाहे अपने किसी लीगल सिचुएशन से रिलेटेड, चाहे वो कोई भी सिचुएशन हो, लीगली कुछ है, ठीक है। जस्टिस मिलेगा या नहीं आपको किसी सिचुएशन में। कुछ लोगों ने किसी को प्रपोजल दिया, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, या आपको किसी ने प्रपोजल दिया, आपने रिजेक्ट कर दिया। आप जानना चाहते हो कि क्या वो वापस आपको प्रपोजल देंगे, क्या वो अपॉर्चुनिटी जो आपने खो दी है, चाहे लव रिलेशन में चाहे करियर में, क्या वो उस तरह की या वही अपॉर्चुनिटी आपको वापस मिलने के चांस हैं या नहीं। कुछ लोग किसी को प्रपोजल देना चाहते हैं, वो जानना चाहते हैं कि क्या वो प्रपोजल देंगे तो सामने वाला एक्सेप्ट करेगा या नहीं। नाइट ऑफ कप्स, एक्सप्रेस करना चाहते हैं किसी को अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस। कुछ लोग सामने से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि क्या वो मुझे एक्सप-, अ, एक्सप्रेस करेंगे या करेगा, करेगी, जो भी है। फिर हमारे पास है द डेविल। कुछ लोग किसी कार्मिक सिचुएशंस में हैं, वो जानना चाहते हैं कि क्या वो ऐसे इंसान के साथ जिसके साथ वो झेल रहे हैं वो वहाँ से बाहर निकल पाएंगे या नहीं। कोई तो उनके लाइफ में है जो कि बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है, बहुत अब्यूसिव है, बहुत ही ज़्यादा लड़ाई झगड़े करने वाला इंसान है, मेल हो फीमेल हो। यहाँ पे वो जानना चाहते हैं कि क्या वो उस एनर्जी से, उस सिचुएशन से बाहर निकल पाएंगे।
कुछ लोगों की एंडिंग हुई है यहाँ पे, ब्रेकअप सिचुएशन है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, या तो फिर हो सकता है कि बिजनेस में लॉस हुआ हो, किसी ने हर्ट किया हो, किसी ने चीट किया हो। डेफिनेटली कुछ तो ख़त्म हुआ है किसी के लाइफ में। वो जानना चाहते हैं क्या वो इस सिचुएशन से बाहर निकल पाएंगे, क्या उनकी लाइफ में न्यू बिगिनिंग होगी। अब देखते हैं मेजर अरकाना से पहले कि क्या आया है आपके लिए। Strength, temperance, the hanged man. बहुत सोच समझ रहे हैं, स्पिरिचुअली काफ़ी ग्रो कर रहे हैं, लेकिन आपके ओवरऑल जो भी आपने सोचा है आपके उस प्रश्न में बैलेंस आएगा। हिम्मत रखनी है आपको, स्ट्रेंथ में रहिए, बैलेंस आएगा। जो भी सिचुएशन है, टेम्परेंस का मतलब है रिकवरी हो जाएगी, वो सिचुएशन रिकवर हो जाएगी, ठीक है। अब देखते हैं एंजल्स ने क्या गाइडेंस दी है आपको। पाइल नंबर टू, फॉरगिवनेस, किसी को किसी को माफ़ करने की ज़रूरत है। अबंडेंस, अगर फाइनेंस से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा गया है तो आपके लाइफ में डेफिनेटली अबंडेंस आने वाली है। फैमिली में हैप्पीनेस आने वाली है, प्रॉस्पेरिटी आने वाली है, लक आपके साथ है, ठीक है। एंड फिर हमारे पास है within the next few weeks. बाकी लोगों के लिए है within the next few weeks. जो भी आपने मन में प्रश्न सोचा है within the next few weeks, कुछ हफ्ते लग सकते हैं, ठीक है। चाहे वो शादी से रिलेटेड हो, चाहे लीगल एक्शन से रिलेटेड हो, चाहे कॉल मैसेज से रिलेटेड हो, चाहे फाइट से रिलेटेड हो, जो भी क्वेश्चन आपने पूछा है within the next few weeks आपको सक्सेस मिल जाएगी। सो, ये थी पाइल नंबर टू की रीडिंग। अगर आपकी सिचुएशन से ये रीडिंग रेजोनेट की हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरे चैनल पे इस तरह की रीडिंग्स आपको अच्छी लगती हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much, take care, bye bye.